सब्सक्राइब कीजिए ब्रिश स्पेशल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।
वृषभ राशि वालों का आज का rashifal यानी कि 21 जून 2020 का rashifal. तो नमस्कार मित्रों, आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि आज का दिन आपके लिए कैसा बीतेगा। परंतु सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं 21 जून 2020 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है अमावस्या, नक्षत्र है मृगशिरा, पक्ष है कृष्ण पक्ष और दिन है रविवार। आज के दिन सूर्य उदय हो रहा है पाँच बज के तेईस मिनट में और सूर्यास्त है सात बज के बाईस मिनट में। ऋतु है वर्षा और आज का दिन काल है तेरह घंटे अंठावन मिनट बारह सेकेंड का। महीना है आषाढ़ और आज के दिन शुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट ए एम से बारह बज के पचपन मिनट पी एम तक और अशुभ काल शुरू होता है पाँच बज के तीस मिनट पी एम से छः बज के पैंतीस मिनट पी एम तक और राहु काल शुरू होता है पाँच बज के सैंतीस मिनट पी एम से सात बज के बाईस मिनट पी एम तक और दिशाशूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो मित्रों, यही था आज का पंचांग। इस वीडियो को आप लाइक कर दें। इस वीडियो के नीचे ओम श्री सूर्य देवाय नमः कमेंट कर दें और मित्रों, वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग, भाग्यशाली अंक और अनोखा टोटका है तो आप उसे भी देखें और आजमाने का प्रयास करें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। मित्रों, सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ सूर्य ग्रहण के बारे में। 21 जून 2020 को जो सूर्य ग्रहण है उस ग्रहण का टाइमिंग है सुबह के नौ बज के पंद्रह मिनट से तीन बज के चार मिनट तक। यह ग्रहण बारह बज के दस मिनट दोपहर में पूर्ण दिखेगा, यानी कि उस समय में हल्का अंधेरा छा जाएगा। अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो यह ग्रहण छः घंटे लंबा रहने वाला है, यानी कि ग्रहण की लंबाई काफ़ी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है और इसी वजह से इस ग्रहण की चर्चा पूरे विश्व में, पूरे दुनिया में अभी हो रहा है। इसके बाद बात करते हैं कि इस ग्रहण के दौरान वृषभ राशि वालों के जीवन में इसका क्या असर पड़ेगा, क्या फर्क पड़ने वाला है। इस ग्रहण के बाद आपके घर परिवार की शांति भंग हो जाएगी और इस वजह से आपको तनाव का सामना करना पड़ेगा और मानसिक अशांति आपको काफ़ी ज़्यादा होने वाला है। इस ग्रहण के बाद आपका स्वास्थ्य भी ज़्यादा साथ नहीं देगा, इसलिए अपने दाहिने आंख का आपको ध्यान कुछ ज़्यादा ही रखना है। इस ग्रहण के बाद आप कर्ज या धन संपत्ति के लेन देन से दूर रहने का प्रयास करें। तो इसके बाद बात करते हैं आपके आज के दिन के राशिफल के बारे में। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं आपके कामकाज, व्यापार, व्यवसाय के बारे में। मित्रों, कामकाज के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से काफ़ी ज़्यादा नीचे है। आज के दिन अपने कामकाज में, अपने कार्य क्षेत्र में आप लापरवाही बिल्कुल भी न करें। जिस काम को करने में आपको महारत हासिल हो, जिस काम को करने से आपको मानसिक शांति, सुकून की प्राप्ति होती हो, आज के दिन आप ऐसे काम को करने का प्रयास करें, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे आने वाले वक्त में आपका कामकाज, आपका कार्य क्षेत्र बहुत ही ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। इसके बाद है आपका वैवाहिक जीवन। मित्रों, वैवाहिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से थोड़ा सा बेहतर, थोड़ा सा अच्छा है। आज के दिन आपके वैवाहिक जीवन में आपके जीवन साथी के तरफ से आपको कोई सरप्राइज मिलेगा और इस सरप्राइज के वजह से आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ही ज़्यादा मधुर और अच्छा हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं आपके स्वास्थ्य के बारे में। मित्रों, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा। आज के दिन आप बाहर का भोजन करने से बचने का प्रयास करें। जो खाना पीना खाने के बाद आपका स्वास्थ्य बेहतर होता हो, यानी कि जिसे खाने पीने के बाद आपके स्वास्थ्य में कहीं कोई समस्या, कहीं कोई बाधा नहीं आता हो, तो आज के दिन आप ऐसे वस्तुओं का सेवन करें, अन्यथा आपका स्वास्थ्य खराब हो जाएगा। इसके बाद है आपका धन संपत्ति। तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय सही रहने वाला है। आज के दिन आपको आकस्मिक मुनाफा काफ़ी ज़्यादा होगा, या आप में से जो भी लोग सट्टेबाजी करते हैं तो उन लोगों को आज के दिन फायदा होगा और पैसों की कहीं कोई समस्या आपको नहीं होगी।
इसके बाद है आपका पारिवारिक जीवन। मित्रों, पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से भी आपका समय सही रहने वाला है। आज के दिन अपने घर परिवार के माहौल को, अपने पारिवारिक जीवन को आप अच्छा और बेहतर बनाने का प्रयास करें। इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाय को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर और शानदार होगा। मित्रों, उपाय बहुत सामान्य है। आज के दिन आप स्नान ध्यान करने के बाद बजरंग बली, हनुमान जी या फिर भैरव जी की पूजा करें। इस उपाय को, इस टोटके को अगर आप आजमा लेते हो तो आपको कहीं कोई समस्या नहीं होगी। आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है एक यानी कि वन और शुभ रंग है क्रीम और सफ़ेद। तो मित्रों, यही था आपके आज के दिन का राशिफल। इस वीडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद। जय सिया राम।